महानगरपालिका में स्टेशनरी घोटाला सामने आने पर जांच समिति के गठन का सिलसिला चल पड़ा। आयुक्त राधाकृष्ण बी ने अतिरिक्त आयुक्त दीपक कुमार मीणा की अध्यक्षता में अधिकारियों की पांच सदस्यीय समिति गठित की है। सभी विभागों में एक अप्रैल से हुए लेन देन की जांच कर सात दिनों में रिपोर्ट देने के निर्देश दिए। अतिरिक्त आयुक्त की अध्यक्षता में गठित जांच समिति का कार्यकाल समाप्त हो गया, लेकिन विभागों से फाइलें नहीं मिलने के कारण जांच अधर में लटक गई है। वहीं स्थायी समिति ने नगर सेवक एडवोकेट संजय बाल पांडे की अध्यक्षता में जनप्रतिनिधि की तीन सदस्यीय उप समिति गठित कर मंजूरी के लिए प्रस्ताव आयुक्त के पास भेजा। आयुक्त ने स्थायी समिति को जांच के लिए उप समिति गठित करने का अधिकार नहीं रहने का पत्र जारी कर प्रस्ताव खारिज कर दिया है। कोरोना काल के दौरान मनपा में स्टेशनरी खरीदी के नाम पर सड़सठ लाख रुपए का घोटाला हुआ। स्टेशनरी सप्लाई किए बिना रकम सप्लायर को भुगतान किए जाने का मामला स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर के संज्ञान में आया। उसी की तर्ज पर अन्य विभागों में घोटाला होने की आशंका से आयुक्त ने अतिरिक्त आयुक्त दीपक कुमार मीणा की अध्यक्षता में अधिकारियों की पांच सदस्यीय जांच समिति गठित की है। समिति को एक अप्रैल से अभी तक सभी विभागों में हुए लेन देन की जांच के अधिकार दिए गए। स्थायी समिति में यह विषय चर्चा में आने पर सभी विभागों की पाँच साल में हुए लेन देन की जांच करने की मांग की गई। सभापति प्रकाश भोयर ने एडवोकेट संजय बंगाले की अध्यक्षता में तीन सदस्यीय समिति गठित करने की घोषणा कर दी। सर्वसम्मति से प्रस्ताव पारित कर मंजूरी के लिए मनपा आयुक्त के पास भेजा गया। आयुक्त ने विधि विभाग से कानूनी सलाह लेकर स्थायी समिति को जांच के लिए उप समिति गठित करने का अधिकार नहीं रहने का पत्र जारी किया है। यह पत्र स्थायी समिति सभापति को नहीं मिला, लेकिन निगम सचिव कार्यालय को प्राप्त पत्र का उन्होंने वाचन किया है। आयुक्त के पत्र से भोयर का पारा भड़क गया। आम सभा में विषय उपस्थित कर मंजूरी प्राप्त करने के लिए पार्टी की कोर कमेटी के सामने रखने की जानकारी मिली है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news, nagpur.